चलिए अब बात कर लेते हैं कंप्यूटर की पीढ़ियाँ। पीढ़ियाँ मतलब जनरेशन। अब जनरेशन क्या होती है भाई? सिंपल है, कंप्यूटर कहीं ना कहीं से बनना शुरू हुआ होगा और बनना शुरू हुआ है तो उसमें कोई ना कोई टेक्नोलॉजी में चेंजेस होते रहे होंगे, तब जाकर हमको वर्तमान में जो कंप्यूटर दिख रहा है वो दिखाई देता है। तो हम यहाँ पे बात करें, कंप्यूटर जो वर्तमान में दिख रहा है उससे पहले वो कई स्टेप से होकर गुजरा है। उन सभी स्टेप्स को हम कंप्यूटर की पीढ़ियों के रूप में गिन लेते हैं। कंप्यूटर की पीढ़ियों को इंग्लिश में जनरेशन बोला जाता है और मुख्य रूप से कंप्यूटर की पीढ़ी को पांच भागों में बांटा गया है। कौन कौन सी? एक तो हो जाती फर्स्ट जनरेशन, एक हो जाती सेकंड जनरेशन, यानी नाम से है, third generation, fourth generation, fifth generation. वर्तमान में जो टेक्नोलॉजी यानी कि पीढ़ी चल रही है वो फिफ्थ की है। तो चलिए बात कर लेते हैं एक एक करके पांचों के बारे में। हम यहाँ बात कर लेते हैं, देखिए जब पीढ़ी यानी टेक्नोलॉजी जो हमारी चेंज हो रही थी, जब पीढ़ी गिनी जा रही थी उसके जस्ट पहले कंप्यूटर की फर्स्ट जनरेशन स्टार्ट होने के पहले भी कुछ कंप्यूटर बने थे, यानी कि कुछ मशीन बनी थी, उन्हें बोल देते हैं पीढ़ी के पहले बने वाले। जैसे अबेकस, अबेकस बना था सत्ताईस सौ बीसी और इसकी शुरुआत हुई थी चाइना से, यानी चाइना बनाने वाला इसका। फिर पास्कल कैलकुलेटर है, स्टेप्ड रेकनोर है, उसके बाद अर्थमेटिवर है, उसके बाद देखिए कॉम्पेटोमीटर है, the difference engine, analytical engine, the millionaire. तो यहाँ आप देख सकते हैं। और एनालिटिकल इंजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बनाने का काम किया था चार्ल्स बेबेज ने, और चार्ल्स बेबेज कंप्यूटर के पिताजी बोले जाते हैं, यानी कि फादर ऑफ कंप्यूटर बोले जाते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ इनको ज़्यादा लोड नहीं लेना, आगे हम जनरेशन देखते हैं। अब देखिए एक चीज़ बताइए मुझे, जब टेक्नोलॉजी चेंज हुई थी तो टेक्नोलॉजी के हिसाब से हम इसको बांट देंगे पांच भागों में। उस टेक्नोलॉजी को कितने साल या कितनी ड्यूरेशन में चेंज हुआ था तो वो उस पर्टिकुलर ड्यूरेशन को एक जनरेशन में देख लेते हैं, और उस टेक्नोलॉजी को किसने बनाया था, उसकी विशेषता क्या थी, उसके अंदर कौन-कौन से कंप्यूटर थे। तो इस प्रकार से हम यहाँ बात करेंगे। जनरेशन कब से कब तक चली, वो एक टाइम ड्यूरेशन दिया है लगभग लगभग, है ना, कम ऐसा है, इसको एक्यूरेट नहीं मानना है, ये हर एक बुक में या कहीं कहीं ये बदलता हुआ नज़र आता है, पर एक राउंड फिगर आपको याद रखना है कि लगभग चालीस से पचास या पचास से जो भी है, एक राउंड फिगर आप ध्यान में रखिए। टेक्नोलॉजी जो डिवाइस यूज़ हुई थी उसकी पिक्चर यहाँ देख सकते हैं आप। हार्डवेयर इसका नाम क्या था, किसने बनाया था, उसके अलावा उसके कुछ विशेषताएं और सिस्टम नेम यानी कि कंप्यूटर के नाम। तो पहली जनरेशन लगभग चालीस से पचास यानी छप्पन के आसपास देखने को मिल जाती है। इसका जो टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी यानी प्रोसेसिंग यूज़ की जाती थी वो की जाती थी वैक्यूम ट्यूब। क्या यूज़ किया जाता था? वैक्यूम ट्यूब। यानी कि ये जो डिवाइस है जो सामने आपको बल्ब के आकार की दिख रही है, इसका नाम था वैक्यूम ट्यूब। और इसको जो है पहली बार जिस कंप्यूटर में यूज़ किया गया था उसको बनाने का काम किया था जेपी एकर्ट और जे डब्ल्यू मुचली के द्वारा, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इनपुट के रूप में पंच कार्ड यूज़ किए जाते थे, छोटे-छोटे होल वाले जो कागज़ होती थी सीट, उसको पंच कार्ड बोलते थे। और वो बहुत ही स्मॉल डाटा को स्टोर करती थी। इसकी कुछ विशेषताएं थी, जैसे मशीन लैंग्वेज को सपोर्ट करता था, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली थे, हैवी थे, बिल्डिंग के आकार के कंप्यूटर हुआ करते थे, ठीक है। हीटिंग ज़्यादा थी क्योंकि बैटरी यानी कि बिजली ज़्यादा खाते थे और ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं था। एनिएक है, एडवैक है, यूनिवैक है, ये तीन जो नाम है वो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर की श्रेणी में आते थे। अब इसको अपग्रेड करके एक डिवाइस बनाई गई जो कि सेकंड जनरेशन की थी, जिसका ड्यूरेशन था छप्पन से लेकर लगभग तिरसठ तक, और इसका नाम था ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर को बनाने का काम किया था विलियम शॉकली के द्वारा। और पंच कार्ड के रूप में अगला जो डिवाइस है वो यूज़ हुआ मैग्नेटिक टेप, जिसकी स्टोरेज थोड़ी सी बढ़ गई। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, काफ़ी फास्ट हो गया, थोड़े स्मॉल हो गए, हीटिंग कम हो गई, ईजी अपडेट हो गए, और कोबोल फोर्ट्रान लैंग्वेज यहाँ पे यूज़ होने लगी। और इसमें आप देखोगे तो आपको पी डी पी एट है, आई बी एम चौदह सौ है, आई बी एम सत्तर नब्बे है, यूनिवैक ग्यारह ग्यारह जीरो सात है और सी डी सी छत्तीस सौ है। ये डिवाइस आपको देखने को मिली सेकेंड जनरेशन के कंप्यूटर में। अब इस डिवाइस यानी कि जो डिवाइस है, जो आपकी प्रोसेसिंग डिवाइस, उसको अपग्रेड करके एक और डिवाइस बनाई गई जिसका नाम था आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट, जो कि मुख्य रूप से सिलिकॉन की बनी थी, जिसको बनाने का काम किया था जैक किल्बी ने, और इसका ड्यूरेशन था तिरसठ से लेकर इकहत्तर तक लगभग, ठीक है, लगभग का मतलब कम ज़्यादा हो सकता है। इसमें लार्ज कैपेसिटी की डिस्क मैग्नेटिक टेप यूज़ होने लगे, जो मैग्नेटिक टेप था उसका upgradable version. Time sharing operating system आ गया, काफ़ी ज़्यादा जो है छोटे हो गए, आसानी से अपडेट होने लगे, और यहाँ पास्कल और बेसिक लैंग्वेज यूज़ होने लगी, बेसिक जिसे हम विजुअल बेसिक बोलते हैं आज की डेट में। आई बी एम तीन सौ साठ है, आई बी एम तीन सौ सत्तर है, पी डी पी ग्यारह है, बी पैंसठ सौ है, यूनिवैक ग्यारह सौ आठ है। ये सब सिस्टम जो है थर्ड जनरेशन की पीढ़ी में यूज़ किए जाते थे, मतलब उसके सिस्टम के नाम थे। फिर इसको अपग्रेड करके आईसी को ही वी एल एस आई कर दिया गया, very large scale integrated circuit. इसको हम जो है माइक्रो प्रोसेसर का नाम भी देने लगे, इसको जो वी एल एस आई है, और इसका टाइम ड्यूरेशन था इकहत्तर से अस्सी लगभग। अब माइक्रो प्रोसेसर से युक्त कंप्यूटर को क्या बोला गया है, माइक्रो कंप्यूटर, जिसको हम आगे प्रकार में बात करेंगे। और इसमें मल्टी प्रोसेसिंग और जी यू आई ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया, जो आज हम यूज़ करते हैं उसका थोड़ा सा पहले का वर्जन, जैसे एक्स पी वगैरह देख सकते हैं, विंडोज़ नाइन्टी फाइव या जो भी। ओप्स वाली प्रोग्रामिंग यूज़ होने लगी, स्मॉल अफोर्डेबल ख़रीदे जाने योग्य होने लगे, इंटरनेट चलने लगा यहाँ पे, ठीक है, आसानी से। देखिए यहाँ पे अपडेट लैन वैन यूज़ होने लगा, डॉस विंडोज़ है, I B M P C star one thousand, Apple second है, मैकिनटोश है, अल्टेयर अट्ठासी सौ, ये सब जो है सिस्टम के नाम थे फोर्थ जनरेशन के। अब आती है वर्तमान में जो जनरेशन चल रही है अस्सी से लेकर प्रेजेंट तक, वो बोल देते हैं हम फिफ्थ जनरेशन, ये लगभग है, मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं। फिर माइक्रो प्रोसेसर को और पावरफुल बनाया गया जिसका नाम था U L S I, ultra large scale integrated circuit. ये micro processor based large capacity का प्रोसेसर था, इसमें बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था ये, ठीक है, आसानी से अपडेट डब्ल्यू डब्ल्यू ए आई पर फोकस किया जाने लगा, इंटरनेट है, ईमेल है, डेवलपमेंट पॉसिबल हो गए यहाँ पे।
और इसमें देखिए ऑप्टिकल डिस्क है, जो सीडी ड्राइव होती है, ये सारी चीज़ यूज़ होने लगी। जैसे अभी वर्तमान में देखोगे तो डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, मोबाइल है, जो भी वर्तमान में जितनी भी डिवाइसेस यूज़ हो रही है वो सब कहलाती है फिफ्थ जनरेशन जनरेशन के डिवाइसेस। तो ये हो गया हमारा बेसिक जनरेशन हमने देखे। आई होप आपको समझ में आ गया होगा और इसको आप एक दो बार पढ़ सकते हैं। आगे हिंदी में भी इसकी जानकारी लिखी हुई है, जैसे आप देखोगे तो सारी जानकारी यहाँ पे हिंदी में लिखी हुई है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं अगर आपको इंग्लिश में दिक्कत होती है तो। और इंग्लिश है तो इंग्लिश भी लिखा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, दोनों को यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी, ऐसा मैंने यहाँ पे बना दिया हूँ। तो ये हो गई हमारी पीढ़ी। चलिए अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पे कंप्यूटर बेसिक के अंतर्गत कंप्यूटर का इतिहास, यानी कि कंप्यूटर जो है कहाँ से इसकी शुरुआत हुई। तो हम इसे बोल देते हैं हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर का जो बैकग्राउंड है पूरा जो बीत गया है वो कहाँ से शुरू हुआ उसकी शुरुआत देखते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत हुई थी कंप्यूटर की अबेकस से। अबेकस मतलब अबेंडेंट ब्रीड, उसके बाद एडिशन, कैलकुलेशन, यूटिलिटी सिस्टम, ये पूरा नाम है अबेकस का। तो ये जो है आप इस प्रकार से देखोगे तो आप स्लेट लेते थे पुराने समय में, आज के डेट में तो स्लेट गायब है, पर जब आप स्लेट जो आप कलम से लिखते थे ना तो उसमें भी आपको ये चीज़ें बनी मिलती थी। तो ये देखिए आपको यहाँ पे ये रॉड देखने को मिल जाती है, बीट्स देखने को मिल जाती हैं, और ऊपर अपर डेक और लोअर डेक देखने को मिल जाता है, और ये फ्रेम होता है, चाहे वो तार का हो सकता है चाहे वो लकड़ी का, जैसा भी। तो इस कंप्लीट जो फ्रेम है उसको हम बोल देते थे अबेकस, जहाँ पे कैलकुलेशन होता था। इसका मुख्य काम था क्या, कैलकुलेशन करना, यानी विश्व का पहला गणना यंत्र इसको बोला जाता था। चीन में बना था 1602 में, बेबीलोन मेसोपोटामिया में अंकों की गणना करने के लिए। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद नेपियर बोन्स बना, ये भी मुख्य रूप से गणना करता था, प्लस माइनस और इंटू, ये तीन काम ये करता था। 1617 में इसको बनाया था जॉन नेपियर के द्वारा स्कॉटलैंड में, ठीक है। और यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी यूज़ की गई थी वो जो है रेबडोलोजिया यहाँ पे इसको बोला जाता था, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे पास्कलाइन डिवाइस बनी थी ब्लेज पास्कल के द्वारा, इसका काम भी था प्लस और माइनस, 1642 में इसको बनाया गया था और इसके नाम थे adding machine, arithmetic machine, mechanical calculator, तो अलग-अलग नामों से इसको जाना जा सकता है। ये थी देखिए पास्कलाइन डिवाइस जो आज की डेट में ऑडोमीटर के रूप में हमको दिखाई देती है। आगे हम बात करेंगे लेबनीज कैलकुलेटर, व्हील बोलते हैं, इसका जो आविष्कार किया गया था जर्मन गणितज्ञ गॉटफ्रेड विल्हेम के द्वारा, जो 1671 में बना था। प्लस माइनस इंटू डिवाइड चारों गणनाएं यहाँ पे करता था, बेसिक अर्थमेटिक ऑपरेशन, ठीक है। और इसका नाम था रेकनिंग मशीन, जैसे रेकनर मीटर हमने बोले थे ना पहले शुरुआत में, इसका नाम था रेकनिंग मशीन, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसके अलावा नेक्स्ट बना था डिफरेंस इंजन। क्या बना था? डिफरेंस इंजन, जिसका जो है आविष्कार चार्ल्स बेबेज ने किया था। हालांकि ये फेल हुआ, 1822 में बना था, भाप से चलता था, असफल हो गया। और इसी की असफलता के बाद एक अपग्रेडेबल मशीन बनाई गई जिसका नाम था एनालिटिकल इंजन। किसके द्वारा? इसी व्यक्ति के द्वारा, चार्ल्स बेबेज, जिसको आज की डेट में हम फादर ऑफ कंप्यूटर यानी कि कंप्यूटर के पिता के रूप में जाने जाते हैं। तो चार्ल्स बेबेज के द्वारा बनाया गया था 1833 में। वर्ल्ड का फर्स्ट कंप्यूटर ये था एनालिटिकल इंजन। अब इसमें ये तो मशीन थी, इसमें काम करने के लिए हमको कोई ना कोई सॉफ्टवेयर चाहिए था, प्रोग्रामिंग चाहिए थी, तो ये तो बेकार हो गया। अब बेकार नहीं हुआ, इसमें इस, इसकी गणना करने के लिए एक प्रोग्रामिंग तैयार की गई, एक प्रोग्राम लिखा गया। किसके द्वारा? लेडी एडा अगस्टा के द्वारा। ये देखिए सुंदर सी लेडी दिख रही है, आ, इनके द्वारा एक प्रोग्राम लिखा गया जिसका नाम था आ, एक प्रकार से एडा, एक प्रोग्रामिंग थी, इन्हीं के नाम पे प्रोग्रामिंग का नाम रखा गया, जिसके कारण ये काम कर पाया प्लस माइनस इंटू, और इस कारण विश्व का पहला कंप्यूटर एनालिटिकल इंजन को बोला जाता है, विश्व की पहली प्रोग्रामिंग एडा को, और विश्व का विश्व की पहली प्रोग्रामर लेडी एडा अगस्टा को, और पहले कंप्यूटर के जो जनक है वो कहलाते हैं चार्ल्स बेबेज। तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं और आप बेसिक जानकारी भी रख सकते हैं। टेबुलेटिंग मशीन बनी जिसको हरमन होलरिथ के द्वारा बनाया गया था, अमेरिकन साइंटिस्ट थे, जनगणना करने के लिए। जो आपकी सेंसस होती है ना, 10 साल 10 साल में जनगणना कितने व्यक्ति है और क्या है सारी जानकारी वो करा जाता था इसी डिवाइस के द्वारा, टेबुलेटिंग मशीन। तो ये हरमन होलरिथ के द्वारा बनाई गई थी अमेरिका की जनगणना करने के लिए। इसके बाद पंच कार्ड बना, जो बेसिक रूप से फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में इनपुट के लिए यूज़ हुआ था, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद A B C Atanasoff Berry computer, यानी कि एक प्रोफेसर था, उनका एक स्टूडेंट था, दोनों ने मिलकर एक कंप्यूटर बनाया और दोनों के नाम से ए बी सी कंप्यूटर रखा गया। ठीक है, 1942 में इसको बनाया गया था और प्रथम इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना। फिर नाइन मार्क वन बना, और ये यहाँ पे बात करेंगे तो हावर्ड आइकेन ने बनाया था। हावर्ड आइकेन ने इसको जो आई बी एम के साथ में मिलकर बनाया था। प्रथम पूर्ण स्वचालित विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर था, पूर्ण स्वचालित, जैसे आज की डेट में हमने ऑटोमेशन देखे थे वैसे ही। इसका उपयोग दूसरे विश्व युद्ध में किया गया। अब दूसरा विश्व युद्ध कब हुआ था आपको पता होना चाहिए, उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 45 तक दूसरा विश्व युद्ध का टाइम ड्यूरेशन था। इसका मतलब हम बोल सकते हैं ये फर्स्ट जनरेशन की कैटेगरी में आ सकता है। नेक्स्ट है एनिएक। एनिएक का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, electronic numerical integrator and computer या कैलकुलेटर, इसका पूरा नाम है। जॉन मोचली और जे जे प्रेस्पर एकट के द्वारा, जे पी एकट के द्वारा इसको बनाया गया था, पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय Murray school of electrical engineering में 1946 में, यानी कि फर्स्ट जनरेशन में इसको बनाया गया था। और ये पहला पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। फिर बना एडसेक। तो एडसेक जो था electronic delay storage automatic calculator या कंप्यूटर उन्नीस में, यानी कि ये भी फर्स्ट जनरेशन में ही बना। इसको बनाने का काम मॉरिस बिलकेस और उनके साथियों ने इसको बनाया गया था कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की मैथमेटिक्स लैब में। और ये पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था जो स्टोरेज कैपेसिटी रखता था, यानी कि इसमें स्टोर भी कर सकते थे हम डाटा को। और यहाँ देखिए जॉन वॉन न्यूमैन के द्वारा यहाँ पे देखिए जो 1945 में एसपीसी कॉन्सेप्ट दिया गया था, किसमें, इसी एडजेक्स एडसेक कंप्यूटर में। फिर एक आया एडवैक, तो एडवैक जो था electronic discrete variable automatic computer, जो कि 1950 में बना, जॉन मुचली और जेपी एकट के द्वारा बनाया गया था। और ये सेकंड कंप्यूटर था जो स्टोरेज कैपेसिटी रखता था। तो ऐसे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। फिर बना यूनिवैक, तो यूनिवैक जो था यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर था उन्नीस सौ इक्यावन में, जॉन मुचली और जेपी एकट के द्वारा बनाया गया था। इसको भी पहला सामान्य प्रयोजन, यानी कि हम जो अभी काम कर सकते हैं नॉर्मल, उसके लिए बनाया जाने वाला पहला डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। और पहला व्यवसायियों व्यावसायिक कंप्यूटर जो व्यवसायियों को बेचा गया, यानी कि बिजनेसमैन को बेचा गया। अब नेक्स्ट आता है कपड़ा बुनने वाली मशीन, जिसका नाम था जैकॉर्ड लूम, और ये फ्रांसीसी बुनकर जोसेफ जैकॉर्ड ने बनाया गया था, इसके द्वारा बनाया गया था 1801 में। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो यहाँ हमने बात करें कंप्लीट रूप से कंप्यूटर के विकास की। कंप्यूटर का विकास बोले तो history of computer. I hope आपको समझ में आ गया होगा।